हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारा क्वेश्चन है इल्तुतमिश के प्रशासनिक कार्य। तो दोस्तों, इस वीडियो में जो ये क्वेश्चन है इसका आंसर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम आंसर में लिखेंगे कि इल्तुतमिश, जिसे अल्तमस भी कहा जाता है, ने अपने प्रशासनिक कार्यों के माध्यम से दिल्ली सल्तनत के दौरे में महत्वपूर्ण योगदान दिया। वह दिल्ली सल्तनत के सुल्तान और संताने के रूप में 1211 से 1236 तक शासन करते रहे थे। इसके दौरान कुछ प्रमुख प्रशासनिक कार्य निम्नलिखित थे। तो उसके बाद हम हेडिंग डालेंगे फर्स्ट, सेना का सुधारण। तो इसमें हम लिखेंगे कि इल्तुतमिश ने अपने शासनकाल में सल्तनत की सेना को मजबूत किया और उसे पगट भयंकर सैन्य बनाने के लिए कई सुधार किए। इसने सिपाह सलार और मुख्य सेना प्रमुखों को शिक्षित किया और सैनिकों की तैयारी में सुधार किया। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी न्यायिक नीतियाँ। तो इसमें हम लिखेंगे इल्तुतमिश ने न्यायिक नीतियों को सुधार और न्यायिक प्रणाली को मजबूत किया। उसने अदालतों को सुधारा और न्यायिक निर्णयों को अनुभवी और न्यायप्रिय न्यायाधीशों के माध्यम से दिल्ली सल्तनत की न्यायिक स्थिति को सुधारा। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगा हमारा राजनीतिक संबद्धता। तो इसमें हम लिखेंगे इल्तुतमिश ने बाहरी दुनिया के साथ सुविवादपूर्ण संबंध स्थापित किए और खिलजी वंश के सुल्तानों के बीच सामंजस्य को बनाए रखने में सफल रहे। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी सांस्कृतिक समृद्धि। तो इसमें हम लिखेंगे इल्तुतमिश ने दिल्ली सल्तनत में सांस्कृतिक विकास को प्रोत्साहित किया और उसने उर्दू और पर्शियन साहित्य में समृद्धि को बढ़ावा दिया। फिर नेक्स्ट हेडिंग सॉरी आगे लिखेंगे हम इल्तुतमिश ने अपनी प्रशासनिक कौशल के माध्यम से दिल्ली सल्तनत को स्थायी रूप से सुधारा और उसने सामाजिक, सैनिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में उन्नति को प्राप्त किया। तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and have a good day.